तो हेलो मेरे भाइयों, क्या हाल चाल? I hope कि आप सभी बढ़िया होंगे। तो भाई आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आप फर्स्ट टाइम कॉन्कर कर रहे हो, आपको सोलो में करना चाहिए, स्क्वाड में करना चाहिए, या फिर डुओ में करना चाहिए, टीपी में, टीपीपी में करना चाहिए, या फिर एफपीपी में करना चाहिए। तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो में, तो वीडियो पूरा देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारे गेम प्ले के बारे में। भाई 19 गोली रहती है, कुछ डैमेज हुआ बट बंदा बच गया इधर पे। भाई मुझे अफसोस होने लगा, यहाँ पे मैं बैठ गया। फिर अभी देखना आगे क्या होता है। भाई इस बंदे को इतना ज़्यादा डैमेज किया यार, बस एक हेड नहीं कनेक्ट हुआ, नहीं तो इधर पे मर जाता। और यहाँ पे सच में एक एचपी बचा होगा ज़्यादा से ज़्यादा, बस हो गया। कोई बात नहीं भाई, इधर पे तो मैं मर गया, बट इस मैच का जो एंड है ना वो बहुत ही तगड़ा है, तो वीडियो पूरा देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इधर पे मैं उतरता हूँ, मैं सोचता हूँ यार अगर कोई व्हीकल दिख जाए तो अच्छा है, इसलिए मैं सोचता हूँ सीधा आगे जो गराज है ना उसमें जाऊँगा। तो मैं यहाँ से उड़ते उड़ते जाता हूँ और गराज तक पहुँच नहीं पाता हूँ। जैसे ही मैं इधर आता हूँ, यहाँ भाई पीछे से मुझे पड़ने लगती है, बट उसकी एक भी गोली मेरे को कनेक्ट नहीं होती है। कैसे भी करके मैं इधर से बच जाता हूँ और इधर पे अपना फुल लूट कंप्लीट करता हूँ। तो भाई आते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। तो देखो, अगर आप स्क्वाड में कर रहे हो ना, तो आपके पास सबसे पहले एक अच्छी सी डिवाइस होनी चाहिए, मतलब कि भाई अच्छी से अच्छी डिवाइस होनी चाहिए, ठीक है, आईफोन जैसा कुछ। और आपके पास स्क्वाड भी काफ़ी अच्छी खासी होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास केवल बस कॉन्कर से मतलब है ना, तो स्क्वाड के बारे में छोड़ दो। अगर आप अपना गन इंप्रूव करना, मतलब कि गन पावर इंप्रूव करना चाहते हो और आगे चल के स्पोर्ट वगैरह खेलना चाहते हो, तो आप कॉन्कर खेल के एक्सपीरियंस ले सकते हो स्क्वाड में, साथ में सबके साथ में। और अगर आपको भाई अकेले खेलने में बोरिंग लगता है, मतलब आप सोलो में नहीं कर सकते, तो भाई आप स्क्वाड के एफपीपी में करिए, बहुत ही ईजी रहता है, आराम से हो जाएगा, ठीक है। और अगर वही बात डुओ की है, अगर आपका गन पावर अच्छा है और आपका जो टीममेट है वो मतलब कि तगड़ा, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है, अगर आप एक बार नॉक वगैरह हो जाते हैं तो वो वन we to करके आपको रिवाइव कर लेता है, तो सही है, तो आप कर सकते हैं डुओ में। और आपके पास डिवाइस तो अच्छा होना चाहिए। और अगर आप एफपीपी में करेंगे तो भाई और भी ज़्यादा ईजी है। और बात करते हैं सोलो के बारे में, तो भाई अगर आपके पास लो एंड डिवाइस है तो आप एफपीपी में ही करिए, और अगर, अगर आपके पास हाई एंड डिवाइस है तो आप टीपीपी में कर सकते हैं, ठीक है। बट एफपीपी में अगर फर्स्ट टाइम आप कर रहे हैं तो मैं कहूँगा एफपीपी में ही करिए, क्योंकि एफपीपी में बहुत ही ईजी रहता है और आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी मिल जाता है कॉन्कर का, तो जिसके लिए आप एफ पी पी में जा सकते हैं, ठीक है। तो भाई वॉइस ओवर में मेरे को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है यार, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बहुत ही ज़्यादा मेहनत होती है। तो देख लो कैसे अटक अटक के बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं बैठे रहता हूँ, उतने में भाई एक बंदा और बोर्ड लेके आ जाता है। मैं सोचता हूँ भाई ये किस चीज़ की आवाज़ है, तो देखो इसको कैसे मारते हैं। तो इसको इधर पे मार दिया, शायद ये वही उजी वाला बंदा रहता है जो मेरे को वहाँ से दूर से डैमेज कर रहा था अभी। तो इसको आराम से मार दिया भाई, इसके पास सच में काफ़ी अच्छी खासी लूट थी, तो इसको यहाँ पे लूटते हैं। तो भाई मैं इधर लेटा रहता हूँ, उतने में मैं सोचता हूँ भाई अगर, अगर एक आध बोट आ जाए तो मज़ा आ जाए। उतने में बोट का फुटस्टेप आता है, तो यहाँ पे मेरे दो किल तो हो गए, ठीक है। तो I hope कि आप सभी के जो वो फ़र्स्ट टाइम Conqueror वाला है वो डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर कुछ भी परेशानी हो, कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करता हूँ। उसके बाद एंट्री करते हैं एंड के जोन में। यहाँ पे भाई मेरा टॉप टेन अभी हो चुका है और जोन जो है यही पोचिंकी के पास बना था। तो यहाँ पे सामने वाला जो शेख है यहाँ पे कोई बंदा भी नहीं रहता और ये खाली भी दिख जाता है, तो मैं यहीं पे जाके शांति से होल्ड करता हूँ। और भाई इधर पे आने के बाद चारों तरफ से ना बंदे मुझे ही जैसे कि उनको और कोई बंदा दिखता ही नहीं, मेरी गाड़ी वाड़ी फोड़ने लगते हैं, सब मेरे को ही मारने में लगे रहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे अपने आप को हील कर लेता हूँ। तो लॉबी अगर थोड़ी सी लो टायर वाली रही ना तो आपको थोड़ा सब्र करके खेलना चाहिए और आपको टॉप फाइव के बारे में ही सो, सोचना चाहिए। तो इधर सामने एक बंदा रहता है और भाई जिसके पास है स्नाइपर, ठीक है, ए डब्ल्यू एम वगैरह है, इसलिए मैं इस बंदे को ज़्यादा पीक नहीं करता हूँ। और इसके बाद वाला भी सर्कल यहीं पे बना था, तो मैं यहाँ पे आराम से होल्ड करता हूँ। तो मैं एक बग्गी गुजरती इधर से। तो यहाँ पे कुछ खास एंगल बनता नहीं और यहाँ पे मेरे को डर भी लग रहा था भाई, क्योंकि भाई कई तरफ से बंदे मेरे को मार रहे थे भाई, गाड़ी वाड़ी फोड़ रहे थे, कोई क्या पता पिक करके बैठा हो स्नाइपर वगैरह लेके यहाँ पे मेरे को फटाक से फुर्र कर दे चिड़िया उड़। तो मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लेता। फिर यहाँ से जोन थोड़ा आगे श्रिंक हो जाता है और मैं थोड़ा स्पॉट करने का ट्राई करता हूँ, मैं भी बंदा वंदा दिखे तो मार दूँ। फिर देखना अभी क्या हुआ। मैं चारों तरफ देखता हूँ, सोचता हूँ यार कोई बंदा दिख जाए, उतना में यहाँ पे एक बग्गी आती है। BGMI वाई टी नील भाई इसको आराम से मार दिया, मैं भी पहले से काफ़ी ज़्यादा डैमेज रहेगा। तो इसको मारने के बाद यहाँ पे मेरे तीन किल तो हो गए थे। अभी मेरे को जाना था जोन में और जोन में तो उस वाले बंदे को भी आना था। तो यहाँ पे मैं आगे आगे जाता हूँ, मैं सोचता हूँ जल्दी से जाके अगर पोजीशन ले लूँगा तो मेरे लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर देखना बॉडी शॉट मार दिया मेरे को, काफ़ी गंदा वाला डैमेज कर दिया, बट यहाँ पे मैं बच जाता हूँ। फिर मैं एंड में आके यहाँ पे जोन में आखिर पहुँच जाता हूँ। तो यहाँ पे बचे हैं पांच बंदे, एक बंदा तो मेरे सामने इधर, एक बंदा वाच टावर के साइड और एक बंदा जो ए डब्ल्यू एम वाला है। तो देखो यहाँ पे क्या होता है, अभी मैं अपने आप को सबसे पहले हील कर लेता हूँ भाई, क्या पता कोई बंदा दूर से ग्रेनेड वगैरह कर दे तो यहाँ से मेरी कहानी खत्म हो जाएगी। फिर ए डब्ल्यू एम वाला बंदा इधर पे आता है, तो देखो इसको हम कैसे मारते हैं, फाइट थोड़ी लंबी चलेगी।
और भाई ये बंदा है प्रिंस ओपी, इसने अभी दूसरे मैच में मेरे को बहुत ही गंदा मारा था, तो अभी वो मैं आपको दिखा दूंगा। तो इसको यहाँ पे मैंने बहुत गंदा मारा। तो अभी बचे हैं यहाँ पे केवल तीन बंदे, एक मेरे लेफ्ट में, एक मेरे राइट में। तो मैं अभी जोन के बाहर में था, तो मेरे को जोन में एंट्री करना था। तो इधर एक सामने बंदा है और एक लेफ्ट साइड में है। जो सामने वाला बंदा है मेरे पास नेट वेट ट्राई कर रहा है, बट उसका नेट तो यहाँ पर यहाँ तक आ नहीं पा रहा है। फिर मैं क्या सोचता हूँ कि उसका एक स्मोक करके एंगल ब्लॉक कर दूंगा, फिर मैं जोन में जाऊंगा। और इधर पे भाई मैं सोचा अगर बैठ के मैं स्मोक वगैरह डालूंगा तो क्या पता ये जो है तो फिर इसी में लड़ जाए स्मोक मेरा। तो मैं यहाँ पे खड़े होकर स्मोक डालता हूँ, जिसकी वजह से भाई काफ़ी गंदा वाला डैमेज भी हो जाता हूँ। तो फटाक से अपने आप को हील करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे भाई ये मेरे लिए एक बहुत ही ईजी चिकन था। जैसे ही आगे बढ़ता हूँ बंदा, जैसे ही गाड़ी लेके आगे बढ़ता है, और भाई यहाँ पे कसम से बंदे को मार लेना चाहिए था यार। मैं फुल एकदम से ओपन में आ गया, मेरे को लगा बंदा गाड़ी लेके आगे आएगा, बंदा एग्जिट कर दिया तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया और मेरा एम इधर उधर हो गया थोड़ा, और मैं यहाँ पे बहुत ही गंदे तरीके से मर गया। फिर भी कोई बात नहीं, देखते हैं आखिर इस मैच में मेरा प्लस कितना हुआ। भाई हैशटैग थ्री पे मरने पे केवल नौ का प्लस हुआ, जो कि ठीक है यार, अच्छा है। तो फिर आप यहाँ पे प्रिंस ओपी वाला इंसिडेंट देख लीजिए। तो एक बार मेरा मन तो कर रहा था भाई यहाँ पे बग्गी रोक किस बंदे से फाइट लिया जाए। यहाँ पे जल्दी जल्दी स्मोक तो करता हूँ और अपने आप को हील भी करता हूँ। मेरे को डर लग रहा था भाई कहीं कोई बंदा पीछे से भी ना मार दे, और मैं यहाँ से आराम आराम पीछे जाने के बारे में सोचता हूँ। और भाई यहाँ पे टैप टैप बंदा दिए जा रहा था, और सच में अगर एक बार कनेक्ट हुई ना तो भाई कसम से कनेक्ट होती ही जाती है। और यहाँ पे मैं बहुत ही गंदे तरीके से मर गया, और यहाँ पे भाई मेरा जो डेली का रेटिंग प्रोटेक्शन है वो यहाँ पे ख़राब हो गया। तो देख लो ये वही प्रिंस ओपी है भाई। ओके, तो बात करते हैं हमारे इस गेम प्ले के बारे में। तो भाई इसमें कुछ खास आपको ठीक नहीं है, टॉप टेन सर्वाइवल दिखेगा नहीं, बट इसमें आपको कुछ टिप्स मिलेगा। जैसे आप स्टार्टिंग में मर जाते हैं और आपके पास एक रेटिंग प्रोटेक्शन है, मतलब दो रेटिंग प्रोटेक्शन है, तो आप सोचते हैं यार अभी चल के फाइट लूंगा और किल विल निकालूंगा। तो देखो यहाँ पे क्या होता है, मैं यहाँ पे जंप करता हूँ।
और भाई इधर पे मैं अपना है कि हम लोड भी नहीं करता, इतना अंधा घुसता हूँ और यहाँ पे मैं बहुत ही आराम से मर जाता हूँ। फिर देखना मरने के बाद मैं सोचता हूँ यार अभी मेरे पास है एक प्रोटेक्शन है, मैं आराम से रश करके खेलूंगा, मैं भी किल विल निकल जाए। तो देखना भी क्या होता है, लालच पे लालच। और फिर मैं जंप करता हूँ दूसरे वाले इवेंट पे जो यहाँ पे थोड़ी सी दूरी पे था। तो यहाँ पे आने के बाद मैं मैं किल तो निकालता हूँ, बट भाई एट the and कोई ना कोई बंदा ऐसा रहेगा जो आपको मार ही देगा। भाई काफ़ी गंदा वाला डैमेज किया बंदे को, मैं डायरेक्ट रश कर देता हूँ। तो यहाँ पे मुझे पता था बंदा यहाँ पे एक एचपी बचा होगा ज़्यादा से ज़्यादा, इसके पास डायरेक्ट मैं तुरंत पुश करता हूँ। और भाई देखो ऐसे ओपन में आपको लूटना नहीं चाहिए, यहाँ पे स्मोक वगैरह कर लेना चाहिए था, बट यहाँ पे मैं लूट रहा था शांति से। और मैं अपना गन रिलोड भी नहीं करता और जल्दी से अंदर आ जाता हूँ। और यहाँ पे भाई एक डीबीएस वाला बंदा है जो कि सारे बंदों को मार रहा है। और फिर इधर आके सामने मुझे एक और बंदा दिखता है जो कि मुझे ऐसा लगा कि भाई कहीं ये बोट वोट तो नहीं है, बट पता नहीं यार ये बोट था कि नहीं। बट हमने इसको यहाँ पे ग्रेनेड करके मार दिया। तो देखो यहाँ पे मेरे तीन किल तो हो गए थे। तो अब मैं सोच रहा था भाई तीन किल हो गए हैं आराम से, अब मैं इधर से निकल सकता हूँ। और यहाँ पे मुझे बाइक भी दिखती है, मैं सोचता हूँ यार बाइक लेके निकल जाऊँ, लेकिन उतने में भाई सामने फाइट हो रही थी तो मेरे मन में लालच आ गया कि भाई चल के देख लूँ, क्या पता मार ही लूँगा। फिर देखना इधर पे क्या होता है। भाई एक तो इधर पे ज़ॉम्बी वाला बंदा बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज कर रहा था, एक को तो यहाँ पे मार लिया, बट यहाँ पे आगे घुसना बहुत ही बड़ी गलती होती है मेरी। और यहाँ पे भाई सामने वाले बंदे के पास डीबीएस रहता है और मैं थोड़ा सा पैनिक कर जाता हूँ और यहाँ पे मैं आराम से मर गया। तो देखो यहाँ पे ऐसा हुआ भाई, अगर आप एक बार मर जाए मर गए हो ना तो आपके पास यार दूसरा गेम है, दूसरा गेम खेल के आप आराम से किल निकाल सकते हो। पहले गेम पहले गेम में आप शेप खेल लो और मैं भी लास्ट में टॉप के टेन में टॉप टेन होने पे आपको एक दो किल मिल ही जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे को भाग जाना चाहिए था जब तीन किल मिला, तीन किल मिला था तो यहाँ पे फालतू में मेरा का डेली का रेटिंग से रेटिंग पॉइंट मेरा खराब हो गया, ठीक है। कोई बात नहीं यार, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।